प्यारे बच्चों, LGR Study में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि अभी जो है गणित के अंदर आप सभी को पता है कि त्रिकोणमिति हम लोग पढ़ाई कर रहे हैं और त्रिकोणमिति का प्रश्नावली 8.2 का जो है फर्स्ट का आज लास्ट क्वेश्चन देखने वाले हैं। काफ़ी ज़्यादा जो है महत्वपूर्ण होगा। चलिए शुरू करते हैं, डायरेक्ट हम लोग क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। यहाँ पर जितने भी प्यारे बच्चे अगर अभी तक LGR Study app download नहीं किए हैं तो ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा, क्योंकि इस ऐप में आपको मैट्रिक बोर्ड एग्जाम के बेहतर तैयारी के लिए सभी विषय का VVI objective question का PDF, VVI subjective question का PDF, quick revision note, model paper, class note और Online Test बिल्कुल फ्री में आपको इस ऐप पर जो है मिल जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से डाउनलोड कर लीजिए या फिर प्ले स्टोर पर सर्च कीजिएगा LGR Study app, तो वहां से भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। शुरू करते हैं आज के महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। ये क्वेश्चन अगर देखा जाए तो एक्सरसाइज 8.2 का पहला का पांचवा क्वेश्चन है। पहला का क्या है? पांचवा क्वेश्चन है। चलिए शुरू करेंगे। यहाँ पर हम डायरेक्ट इसको क्या करने वाले हैं, हल करने वाले हैं। जब आप हल करने के लिए जाइएगा, ठीक है, तो आप क्या कीजिएगा, जो दिया गया इसको सेम टू सेम पहले लिख लीजिएगा अपने पेज पर। हम मान लीजिए कि यहाँ पर हम लिख चुके हैं। अब हम डायरेक्ट क्या करेंगे, इसमें मान बैठाएंगे। मान बैठाने के क्रम में आप ऊपर देख सकते हैं जो भी है आप उसका मान रखेंगे। पाँच कॉस स्क्वायर साठ डिग्री, तो पाँच देखिए प्यारे बच्चों पाँच तो रहेगा ही रहेगा। यहाँ पर कॉस और पाँच के बीच में कुछ नहीं तो आप गुना डालेंगे। इसके बाद कॉस साठ डिग्री, तो कॉस साठ डिग्री का मान प्यारे बच्चों वन बाई टू होता है, वन बाई टू होता है और इसका कर देना है आपको स्क्वायर। इसका क्या कर देना है, स्क्वायर कर देना है, क्योंकि ऊपर आप यहाँ पर देख सकते हैं स्क्वायर लगा हुआ है, ठीक है। फिर आप देख, देख सकते हैं कि बीच में प्लस है तो प्लस लिखेंगे, चार है तो चार लिख लेंगे और फिर यहाँ पर हम गुना का साइन दे देंगे और सेक तीस डिग्री, सेक तीस डिग्री का मान आपको दो बट्टे रूट तीन होता है। तो ये मान आप याद रखिएगा, ठीक है। और ये याद कैसे होगा, तो बार बार प्रैक्टिस करने से याद होगा, बार बार क्वेश्चन बनाने से याद होगा और जो ट्रिक दिए हैं उसको भी आप अप्लाई करके याद रख सकते हैं। फिर यहाँ पर माइनस है तो माइनस कर देंगे और टेन स्क्वायर पैंतालीस डिग्री, टेन पैंतालीस डिग्री का मान होता है वन, तो आपको यहाँ पर वन का क्या करना है, स्क्वायर करना है। अब नीचे में देखिए कि क्या है, नीचे में है साइन स्क्वायर तीस डिग्री, तो साइन तीस डिग्री का मान प्यारे बच्चों होता है एक बट्टा दो, तो एक बट्टा दो का यहाँ पर आपको करना होगा स्क्वायर, प्लस आप देखेंगे कॉस स्क्वायर तीस डिग्री है, तो कॉस तीस डिग्री का मान आप सभी जानते हैं रूट थ्री बाय टू होता है, ठीक है। और इसका कर लेना है आपको स्क्वायर, क्योंकि स्क्वायर लगा हुआ है ऊपर देख सकते हैं आप। अब आप बढ़िए आगे, और आगे जो वैल्यू वगैरह है <clears throat> मतलब अब तो आपको इसे सॉल्व करना होगा। तो चलिए सॉल्व करते हैं, ध्यान से समझिएगा, सीखने की कोशिश कीजिएगा। ये पाँच जो है, ये पाँच को आप पाँच लिखेंगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। गुना का साइन है तो गुना का साइन लिखेंगे। एक बट्टा दो का स्क्वायर, तो प्यारे बच्चों आपको पता होना चाहिए एक बट्टा दो का स्क्वायर, एक का स्क्वायर तो एक होगा और नीचे में जो दो है उसका स्क्वायर चार होगा। फिर बीच में प्लस है तो आप प्लस लिख लीजिए, फिर चार है तो चार लिख लीजिए, गुना है तो आप गुना लिख लीजिए, और फिर दो बट्टा रूट तीन का आपको स्क्वायर करना है। ऊपर जो दो है उसका स्क्वायर हो जाएगा चार, लेकिन नीचे में जो आपका रूट तीन है, रूट तीन का स्क्वायर तीन ही होगा, क्योंकि रूट स्क्वायर से रूट क्या हो जाएगा यहाँ पर कैंसिल हो जाएगा। फिर आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि माइनस वन है, कितना है, माइनस वन का स्क्वायर, तो वन का स्क्वायर प्यारे बच्चों वन ही होगा। एक बट्टा दो का स्क्वायर होगा, एक का स्क्वायर एक और दो का स्क्वायर चार, प्लस है तो हम लिखेंगे प्लस। रूट तीन का स्क्वायर आपको पता होना चाहिए, यहाँ पर जो आपको रूट तीन दिया गया है, इस रूट तीन का स्क्वायर हो जाएगा तीन एंड बट्टे में है आपका दो, तो दो का स्क्वायर हो जाएगा चार, दो का स्क्वायर कितना होगा, चार होगा। अब हम आ जाते हैं यहाँ सॉल्व करने के लिए, क्योंकि नीचे में अब जगह बहुत कम बच रहा है। तो अब आप देखिएगा कि क्या करना होगा, नहीं करना होगा, बिल्कुल सिंपल ही है। पाँच को आप एक से गुना कीजिएगा तो पाँच बट्टा ये चार हो जाएगा, यहाँ पर कितना हो जाएगा सर, पाँच बट्टा आपको मिल जाएगा चार। फिर आ, बिल्कुल ठीक है, अगर आगे देखा जाए तो चार को चार से गुना कीजिएगा तो सोलह बट्टा तीन होगा, ये कितना हो जाएगा, तो इस प्लस में सोलह बट्टा तीन होगा, सोलह बट्टा कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। फिर माइनस में एक है तो एक बट्टा हम इसको एक लिख देते हैं। नीचे में जो चीज़ है अभी आप उसको जो है उसको उतना ही लिखने की कोशिश कीजिए। नीचे में आप देख सकते हैं कि एक बट्टा चार है और फिर प्लस में तीन बट्टा चार है, प्लस में कितना है, तीन बट्टा चार है। अब आप बढ़ जाइए आगे और आगे आप बट्टा का जोड़ करेंगे, घटाव करेंगे ऊपर भी और नीचे भी, तो करिए देखिए क्या है एंड नहीं है। तो आपको यहाँ पर जो जानकारी मिल रहा है, जो आप यहाँ पर बना सकते हैं क्या है, तीन चार और तीन का एलसीएम जो ऊपर आपको दिख रहा है, सॉरी तीन चार और एक का, तो चार तिया बारह होगा, कितना होगा, बारह होगा। यहाँ पर समझने की आप कोशिश कीजिए, एलसीएम आ गया आपका बारह, ठीक है। इसके बाद चार से बारह में भाग दीजिएगा तीन, तो तीन पंचे हो जाएगा आपका पंद्रह, तीन पंचे कितना होगा, यहाँ पर आपका आ जाएगा पंद्रह प्लस तीन चौके बारह और सोलह चौके चौंसठ, ये बट्टा का तो जोड़ आपको आता ही होगा। माइनस में माइनस एक से देंगे बारह में तो बारह और बारह का हो जाएगा आपका बारह। नीचे में भी बट्टा का जोड़ आपको कर लेना है, चार चार का एलसीएम चार, चार एक का चार, एक एक का एक, चार एक का चार और तीन एक का यहाँ पर आपका हो जाएगा तीन। जब आप आगे बढ़िएगा तो क्या होगा, ऊपर में देखिए कि कितना क्या आपको मिल पा रहा है, पंद्रह और चौंसठ, और उसमें से घटा दीजिएगा बारह। तो सीधा समझिए कि पंद्रह में से बारह घटा दिए तो मिला तीन, चौंसठ में तीन जोड़ दीजिएगा तो हो जाएगा सड़सठ। तो यहाँ पर हम सड़सठ और बट्टा में कितना लिखेंगे तो बारह लिखेंगे। सड़सठ बट्टा कितना लिखेंगे यहाँ पर, बारह लिखेंगे। फिर नीचे देखिए तीन एक चार बट्टा चार लिखना होगा, चार बट्टा कितना लिखना होगा, चार। अब आप सभी प्यारे बच्चों जानते हैं कि क्या यहाँ पर कुछ आंसर आने वाला है। सिंपल सी बात है, कोई छोटा सा बच्चा भी कहेगा कि चार से चार को भाग दीजिएगा तो एक हो जाएगा, यानी कि कैंसिल, खत्म, कुछ है ही नहीं इसके बाद। आप ऊपर नीचे में देखिए एक से कोई फर्क पड़ेगा नहीं, ऊपर में जो आपका सड़सठ बट्टा बारह है वही आपका फाइनल क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। सड़सठ बट्टा बारह आपका बिल्कुल फाइनल एंड फुल आंसर यहाँ पर हो जाएगा। इस तरह से आप बनाइएगा इस क्वेश्चन को। हम बढ़ेंगे आगे और अगले क्वेश्चन को क्या करेंगे, सीखने समझने की कोशिश करेंगे। तो आप भी क्या कीजिएगा, फोकस कीजिएगा अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन आपके सामने में दो नंबर है कि सही विकल्प चुनिए और अपने विकल्प का औचित्य दीजिए। ऐसा नहीं कि केवल आपको टिक मार देना है कि ए सही होगा बी सही होगा, आपको सॉल्व करके रीजन के साथ आपको आंसर करना है। आपको क्वेश्चन दिया गया टू टेन तीस डिग्री बट्टे वन प्लस टेन स्क्वायर तीस डिग्री, इसका मान कितना होगा यह बताने के लिए आपको बोला गया है। तो चलिए हम इसको हल करते हैं। जब हम हल करने के लिए जाएंगे तो जो वैल्यू दिया गया है पहले उसको क्या कर लेंगे हम लोग, तो जो है लिख लेंगे, ठीक है। एंड नीचे में आपके पास है one plus tan square, one plus tan square तीस डिग्री है, ठीक है। अब आप इसमें मान बैठाते चलिए, तो मान बैठाने के लिए जाइएगा तो सीधी सीधी बात है, यहाँ पर आपको पता होना चाहिए जो दो है वो दो रहेगा, गुना है तो गुना, और टेन तीस डिग्री का मान प्यारे बच्चों आप सभी को पता होगा कि कितना होता है। चलिए तो बताएंगे सर, ये जो टेन तीस डिग्री है ना, टेन तीस डिग्री का मान होता है एक बट्टा रूट तीन, एक बट्टा रूट तीन होता है। फिर नीचे में जो वन है आप वन बट्टा क्या कर लीजिए, वन कर लीजिए, प्लस है तो प्लस कर लेंगे। और टेन तीस, टेन तीस का मान प्यारे बच्चों वन बट्टा रूट तीन होता है, वन बट्टा कितना होता है, रूट तीन होता है। <clears throat> लेकिन इसका यहाँ पर करना है स्क्वायर, इसका क्या करना है, स्क्वायर करना है। हम बाएं लिखते हैं, दाहिने लिखते हैं, आप लोग नीचे नीचे ही लिखिएगा, ठीक है। <clears throat> चलिए अब देखते हैं कि क्या हो रहा है, नहीं हो रहा है। तो ऊपर आप देखिएगा तो दो बट्टा रूट तीन हो जाएगा, ऊपर कितना होगा दो बट्टा रूट तीन, क्योंकि दो से एक को गुना कीजिएगा तो ये होगा दो बट्टा रूट तीन, दो बट्टा कितना होगा रूट तीन होगा। एंड नीचे में देखिए कि आपको क्या मिल रहा है, नीचे में आपको मिल रहा है वन बट्टा वन, वन बट्टा वन और प्लस में एक बट्टा रूट तीन का स्क्वायर, एक का स्क्वायर होगा एक, और नीचे में जो रूट तीन है इसका स्क्वायर तीन होगा, इसका स्क्वायर कितना होगा तीन होगा। फिर आप एक स्टेप क्या करेंगे और आगे बढ़ेंगे। आगे के स्टेप में यहाँ पर आप देख पाएंगे कि ऊपर जो दो बट्टा रूट तीन था, दो बट्टा रूट तीन था, वो सेम टू सेम लिख लेते हैं। नीचे में देखिए बट्टा का जोड़ करना है आपको, बट्टा का जोड़ करना है तो एक और तीन का एलसीएम तीन होगा, एक तिया तीन और तीन का कितना होगा, तीन होगा, प्लस है तो प्लस, तीन का तीन और एक एक का एक। अब आप यहाँ पर देख पाएंगे कि आपको क्या करना है, सिंपल हो गया अब तो, ठीक है। आप देखिए कि ऊपर में आपको दो बट्टा रूट तीन दिख रहा है, दो बट्टा रूट तीन ऊपर में दिख रहा है और नीचे में तीन एक चार बट्टा यहाँ पर आपको दिखेगा तीन, कितना दिखेगा तो सर आपको चार बट्टा दिखना आ, दिखने वाला है तीन। जब आप इसको सॉल्व कीजिएगा तो आप सीधा बोलेंगे दो बट्टा रूट तीन, जो ऊपर वाला है सेम टू सेम आप क्या करेंगे लिखेंगे, एंड जो मेन बट्टा उसको गुना में बदल दीजिए, तीन जाएगा ऊपर और चार आ जाएगा नीचे, तीन गया ऊपर और चार कहाँ आ गया सर जी, तो नीचे आ गया। इससे एक बहुत ही बड़ा वाला फ़ायदा भी है, देख सकते हैं कि दो से इस चार को भाग दीजिएगा तो दो मिलेगा, तो ये कट गया। इसके बाद आप एक स्टेप और आगे बढ़िए और आगे जब बढ़िएगा तो आपको पता चलेगा कि ये क्या है। तो सिंपल सी बातें हैं, ऊपर में बच रहा है तीन, ठीक है, और नीचे में बच रहा है रूट तीन, नीचे में कितना बच रहा है, रूट तीन बच रहा है। आपको काम ये करना है कि नीचे से रूट को हटाना है, तो नीचे से रूट को हटाने के लिए मैंने आपको कई बार बोला हर परिमेयकरण, हर परिमेयकरण मतलब हर से आप ऊपर भी गुना कर दीजिए और हर से आप नीचे भी क्या कर दीजिए, गुना कर दीजिए। तो रूट तीन से हमने ऊपर भी गुना कर दिया और रूट तीन से हमने नीचे भी क्या कर दिया, गुना कर दिया। अब आप इसको हल्का आगे ले जाएंगे तो आपको पता चलेगा कि इसका क्या फाइनल जो है आंसर होने वाला है। ऊपर में जो आप देख पा रहे हैं वो क्या है, तीन गुने, ऐसे आप कह सकते हैं तीन रूट तीन, और नीचे में आप देखिए रूट तीन को रूट तीन से गुना कीजिएगा तो आपको मिलेगा तीन। आ, एक मिनट, हम्म, लेकिन लेकिन ये वाला दो आप देख रहे हैं ना, ये दो आपने क्या करा, लिखना ही छोड़ दिया। तो दो लिखना छोड़ दिए तो आपको क्या करना है, यहाँ पर दो लिख लेना है। क्या लिख लेना है, ये जो आप देख रहे हैं ना, ये काला वाला जो दो आपको दिखाई दे रहा है, इस दो को आप यहाँ पर लिख लीजिएगा। क्योंकि रूट तीन को हटाना था तो इसलिए रूट तीन से ऊपर और नीचे हमने गुना कर दिया। अब क्या होगा कि दो गुने यहाँ पर आपको मिलने वाला है तीन, दो गुने तीन कैसे मिलेगा सर, ये जो दो है वो दो ही रहेगा, रूट तीन को रूट तीन से गुना कीजिएगा तो तीन मिलेगा। अब आपका आ गया फाइनल आंसर। क्या फाइनल आंसर है कि तीन से ये तीन क्या होगा, कट जाएगा। तीन से तीन जब प्यारे बच्चों आप काटिएगा तो आपको बच रहा है ऊपर में रूट तीन और नीचे में बच रहा है दो। अब आप ही बताइए कि दो रूट तीन बट्टा दो तो किसी भी ऑप्शन में नहीं है, लेकिन आप सभी को पता है कि रूट तीन बट्टा दो न जो है साइन कितना का डिग्री मान होता है, तो रूट तीन बट्टा दो आपको पता होना चाहिए साइन साठ डिग्री का मान होता है। किसका मान होता है? साइन साठ डिग्री का मान होता है। तो साइन साठ डिग्री आपका फाइनल आंसर होगा जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। समझ में आया कुछ बात? इस तरह से आप इस क्वेश्चन को क्या करेंगे, बनाएंगे। हम बढ़ते हैं आगे। अगला इसी का दो नंबर क्वेश्चन है। चलिए इस दो नंबर क्वेश्चन में जो सबसे पहले दिया गया है उसको क्या कर देते हैं, लिख लेते हैं। दिया है वन माइनस आपको यहाँ पर जो है टेन स्क्वायर पैंतालीस डिग्री और बट्टे में आपको दिया गया है वन प्लस टेन स्क्वायर पैंतालीस डिग्री, टेन स्क्वायर पैंतालीस डिग्री। इसको सॉल्व कीजिए, बस सिंपल है एंड आराम से इसे आप सॉल्व भी कर सकते हैं। देखिएगा ऊपर में जो वन है वन रहेगा, माइनस में टेन स्क्वायर पैंतालीस डिग्री। तो देखिए टेन पैंतालीस डिग्री का मान होता है वन और वन का यहाँ पर स्क्वायर कर लीजिए, नीचे में है वन प्लस टेन स्क्वायर पैंतालीस डिग्री, तो वन का स्क्वायर तो वन ही होगा। तो ऊपर में हो गया वन माइनस वन बट्टे हो गया वन प्लस वन का स्क्वायर तो वन ही होगा। तो यहाँ पर आपको सीधा सीधा क्या देखने को मिला, सीधा सीधा देखने को मिला ऊपर में वन माइनस वन कितना होगा सर जी, जीरो होगा, नीचे में दो होगा। और जीरो बट्टा दो को आप बोलेंगे जीरो, जीरो बट्टा दो को क्या बोलेंगे, जीरो बोलेंगे। तो फाइनल जीरो ही आपका आंसर होगा जो कि डी ऑप्शन में दिया गया है। तो इस तरह से आप इसको बना लीजिएगा। नेक्स्ट बात करेंगे हम लोग आपके जो है तीन number question, sine two A बराबर टू साइन ए तब सत्य होगा जब ए बराबर हो। ए का मान जीरो डिग्री या तीस डिग्री या पैंतालीस या साठ डिग्री, कितना डिग्री रखेंगे तो ये दोनों बराबर होगा, ये पूछा जा रहा है। तो चलिए हम आपको बताते हैं कि कैसे हम इसका मान जो है निकल आ, निकाल पाएंगे। ठीक है, देखिए आप ए के किस मान के लिए ये बराबर होगा, तो मान लेते हैं हम ए का मान जीरो डिग्री है, तो लिखेंगे माना ए बराबर जीरो डिग्री, माना ए बराबर जीरो डिग्री। हम जीरो डिग्री मान लेते हैं और देखते हैं कि ये बराबर होता है कि नहीं होता है। तब अगर जीरो डिग्री मानते हैं तब क्या होगा, देखिएगा यहाँ पर साइन टू ए है, क्या दिख रहा है आप लोगों को, साइन टू ए, हम्म, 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 हम्म। तो क्या होगा देखिए यहाँ पर, तब जो है आपका साइन टू ए जो है, साइन टू ए है इधर और दाहिने में है two sine A, two sine A. अब आपको यहाँ पर ए का मान रखना है जीरो डिग्री, क्योंकि हमने ऊपर ही बोल दिया कि ए बराबर जीरो। तो देखिए यहाँ पर साइन दो गुने ए, ए का मान जीरो बराबर ये दो तो दो ही है और साइन ए का मान यहाँ पर जीरो हम डालेंगे, क्योंकि ऊपर आप देख सकते हैं कि ए को हमने क्या बोला है, जीरो बोला है। अब क्या होगा समझिए यहाँ पर आगे, ये साइन तो साइन रहेगा ही रहेगा, साइन तो साइन रहेगा। दो को जीरो से गुना कीजिएगा तो ये जीरो डिग्री होगा। फिर आगे बढ़िएगा तो दो साइन जीरो डिग्री है, कितना है, दो साइन जीरो डिग्री है। तो देखिएगा क्या होगा यहाँ पर। एंड देखिए दो तो दो है, और साइन जीरो डिग्री का मान बताइए आप लोग। तो सर साइन जीरो डिग्री का मान होता है जीरो। अब आपका काम बन गया, क्या काम बना, साइन जीरो डिग्री जीरो होगा, दाहिने में दो को जीरो से गुना करेंगे तो जीरो होगा, यानी कि एल एच एस बराबर आर एच एस यहाँ पर हो गया। ठीक है, यानी कि आपने जब ए का मान जीरो डिग्री रखा तो दोनों बराबर हो गया, दोनों क्या हो गया, बराबर मिल गया। बिल्कुल ठीक है। आ, अतः आप लिख दीजिएगा, अतः ए बराबर जीरो डिग्री आंसर होगा। क्या लिखेंगे, अतः ए बराबर जीरो डिग्री आंसर। वैसे तो आपको ज़्यादा ये करना नहीं है, ये ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे आपके अगले प्रश्न का। अगला प्रश्न यहाँ पर तीन नंबर के बाद जो है चार नंबर क्वेश्चन आ चुका है। क्या पूछ रहा है, जो भी आपको है दिया गया पहले इसको आप लिख लीजिए। क्या दिया गया है, तो टू टेन तीस डिग्री, टू और टेन तीस डिग्री, और बट्टे में क्या करना है, वन माइनस टेन स्क्वायर तीस degree, one minus tan square तीस डिग्री। फिर आप क्या करेंगे, मान बैठाएंगे, जो भी आपको मान आ, दिया गया है वो मान पहले क्या करेंगे, बैठाएंगे। तो टू तो प्यारे बच्चों टू है, गुने टेन तीस डिग्री, तो टेन तीस डिग्री का मान आप सभी को पता होना चाहिए, एक बट्टा रूट तीन होता है। एक बट्टा कितना होता है, रूट तीन होता है। फिर वन बट्टा वन कर देंगे, माइनस है तो माइनस कर देंगे, और टेन स्क्वायर तीस डिग्री कितना लिखेंगे, टेन स्क्वायर तीस डिग्री का तो भाई टेन तीस डिग्री का मान यहाँ पर आपको लिखना है। तो टेन तीस डिग्री का मान होता है आपका एक बट्टा रूट तीन, एक बट्टा रूट तीन होता है, और चूंकि स्क्वायर है ऊपर में तो यहाँ भी क्या कर देंगे, स्क्वायर लगा देंगे। अब एक स्टेप और आप आगे बढ़ जाइएगा तो ऊपर में दो बट्टा रूट तीन होगा, दो बट्टा कितना होगा, रूट तीन होगा। नीचे में जो वन बट्टा वन है वो रहने दीजिए, पल, प्लस नहीं है भाई साहब, माइनस है तो माइनस रहने दीजिए। एक का स्क्वायर एक होगा, रूट तीन का स्क्वायर तीन होगा। अब क्या करेंगे, इधर देखिएगा, सीधी सी बात है, ऊपर जो भी है आप उसको अभी वैसा ही लिख दीजिए, दो बट्टे रूट तीन, दो बट्टे क्या कर दीजिए, रूट तीन लिख दीजिए, और नीचे में इसको आप जोड़ने की कोशिश कीजिए। तो एक बट्टा एक और एलसीएम लीजिए पहले तो, तो तीन एलसीएम होगा, एक तिया तीन और तीन का तीन माइनस तीन का तीन और एक का एक होगा। आप जब आगे बढ़िएगा तो ऊपर था प्यारे बच्चों दो बट्टा रूट तीन, दो बट्टा रूट तीन था। ये वाला जो मेन बट्टा आपको दिखाई दे रहा है, मेन बट्टा जो आपको दिखाई दे रहा है आ, इसको आप गुना में बदल लीजिए, एंड जो तीन है वो चला जाएगा ऊपर, और ये तीन माइनस एक जो है दो आ जाएगा नीचे। दो कहाँ आ जाएगा, नीचे आ जाएगा। तो इससे आप सीधा सीधा देख सकते हैं कि हो क्या रहा है कि दो से ये दो क्या हो जाएगा, कट जाएगा। दो से दो प्यारे बच्चों यहाँ पर क्या होने वाला है, कैंसिल होने वाला है। तो फिर क्या होगा, ऊपर में बचा आपका तीन और नीचे में बचा रूट तीन, नीचे में क्या बचा, रूट तीन। अब क्या होगा सर ये, तो होगा क्या, सो समझिए। आप याद रखिएगा कि नीचे में रूट रहना अच्छी बात नहीं है, तो नीचे से रूट हम हटाने की कोशिश करेंगे। तो जिसको हटाना है उससे आप ऊपर भी गुना कर दीजिए और उससे आप नीचे भी गुना कर दीजिए, इसी को हर परिमेयकरण कहते हैं। तो ऊपर आपको प्यारे बच्चों तीन गुने रूट तीन मिलेगा और नीचे में रूट तीन को रूट तीन से गुना कीजिएगा तो तीन मिलेगा। एंड अब आप इसे अगर काटिएगा तो तीन से तीन क्या हो जाएगा, कट जाएगा। तो आपको फाइनल जो चीज़ मिल पा रहा है वो क्या मिल रहा है, रूट तीन मिल रहा है। लेकिन रूट तीन तो किसी ऑप्शन में है ही नहीं और रूट तीन ऑप्शन में नहीं है, तो ऐसा नहीं है कि आपका कोई आंसर नहीं है, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि रूट तीन किसका मान होता है। तो रूट तीन होता है साइन साठ डिग्री का मान। रूट तीन किसका होता है, ये सॉरी साइन नहीं, टेन साठ डिग्री का मान होता है। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, रूट तीन को आप जो है साइन साठ डिग्री बोल, सॉरी फिर साइन बोल रहे हैं, टेन कितना, टेन साठ डिग्री, टेन साठ डिग्री का मान होगा, तो टेन साठ डिग्री ही आपका फाइनल आंसर होगा, जो कि सी ऑप्शन में क्या है, गिवन है। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन को हम लोग क्या करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, बोला गया कि यदि टेन ए प्लस बी बराबर रूट तीन और टेन ए माइनस बी बराबर एक बट्टा रूट तीन हो, जहाँ पर ए प्लस बी जीरो से बड़ा है और नब्बे से छोटा है और ए बड़ा है बी क्या है, छोटा है, तो इससे आपको कोई ज़्यादा मतलब लेने की ज़रूरत नहीं है। तो आपको ए और बी का मान कितना होगा ये निकालने के लिए बोला गया है। बस सिंपल है, जब हम हल करने के लिए जाएंगे तो जो पहले दिया गया है उसको क्या कर लेंगे, लिखेंगे। क्या लिखेंगे, लिखेंगे दिया गया है, दिया गया है। क्या चीज़ दिया गया है, तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर टेन ए प्लस बी बराबर रूट तीन दिया गया है, टेन ए प्लस बी बराबर रूट तीन दिया गया है। तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं उस चीज़ों को, कितना, तो tan A plus B, tan A plus B बराबर कितना, तो दिया गया आपको रूट तीन, रूट तीन दिया गया है। क्या होगा यह, तो समझने की कोशिश कीजिए, सिंपल सी बात है। आप इस टेन ए प्लस बी को आप same to same tan A plus B ही रहने दीजिए। क्या करना है, जो आपका यहाँ पर टेन ए प्लस बी है उसको same to same tan A plus B ही रहने देना है और दाहिने में रूट तीन है। आप बताइए कि रूट तीन टेन कितने डिग्री का मान होता है। रूट तीन जो है टेन कितने डिग्री का मान होता है, तो आप बताएंगे कि रूट तीन जो है वो टेन साठ डिग्री का मान होता है। तो रूट तीन के जगह पर टेन साठ डिग्री का मान, टेन साठ डिग्री हमने रख लिया। अब इससे फ़ायदा क्या होगा तो समझिएगा, इससे फ़ायदा होगा कि ये, ये जो टेन है इस टेन से ये टेन कट जाएगा। क्योंकि हमें ए बी का मान निकालना है तो हमें टेन और कॉट से कोई मतलब है नहीं, तो उसको ख़त्म कर दिया हमने। अब बाएं में बच गया ए प्लस बी, क्या बचा, ए प्लस आपको बच गया बी, और दाहिने में बच गया साठ डिग्री। इसका नाम दे दीजिए आप समीकरण एक और लिखिए पुनः पुनः आप क्वेश्चन में देखिए आपको दिया गया है टेन ए माइनस बी बराबर एक बट्टा रूट तीन। क्या दिया गया है, तो आपको दिया गया है tan A minus B, A minus B बराबर एक बट्टा रूट तीन दिया गया है, एक बट्टा रूट तीन दिया गया है। तो अब क्या करेंगे, बस वही कुछ यहाँ भी आपको करना है। जो आपको दिख रहा है टेन ए माइनस बी उसको सेम टू सेम लिख लीजिए और दाहिने बताइए कि टेन कितने डिग्री का मान एक बट्टा रूट तीन होता है। तो प्यारे बच्चों ये मान आपको याद होना चाहिए कि टेन कितने डिग्री का मान एक बट्टा रूट तीन होता है। तो बोलेंगे कि टेन तीस डिग्री का मान, टेन तीस डिग्री का मान एक बट्टा रूट तीन होता है। अब फिर यहाँ पर वही फ़ायदा होगा कि टेन से टेन जो है कट जाएगा और फिर हम बढ़ जाएंगे आगे। क्या मिला यहाँ पर आपको, तो देख सकते हैं बाएं में बचा ए माइनस बी, क्या बचा, ए माइनस बी बचा, और दाहिने में बचा तीस डिग्री, दाहिने में क्या बचा तीस डिग्री। इसका नाम दे दीजिए समीकरण दो। अब आप समीकरण एक और दो को हल कीजिएगा तो ए और बी का मान आराम से क्या हो जाएगा, मिल जाएगा। हम विलोपन विधि से हल करना चाहते हैं, इसीलिए क्या करेंगे, समीकरण एक और समीकरण को क्या, दो को क्या करेंगे, लिखेंगे। क्या लिखेंगे हम लोग, लिखेंगे समीकरण एक प्लस दो करने पर, एक प्लस दो करने पर, तो करो एक प्लस दो। देखिए कि समीकरण एक प्लस दो का मान क्या होगा, तो सीधी सी बात है, समीकरण एक आपके पास है ए प्लस बी बराबर साठ डिग्री, क्या है ए प्लस बी बराबर साठ डिग्री, साठ ही मानिए अभी। एंड समीकरण दो है ए माइनस बी बराबर साठ, ए माइनस बी बराबर कितना है, साठ नहीं है तीस है भाई साहब। अब चूंकि जोड़ना है तो चिन्ह नहीं बदलेगा, सीधी सी बात है, प्लस बी माइनस बी क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। प्लस बी माइनस बी क्या होगा यहाँ पर, कैंसिल हो जाएगा। हल्का इसको और अच्छा तरीका से काटते हैं तो प्लस बी माइनस बी क्या हुआ, कट गया। कटने के बाद आप क्या करेंगे, एक ए और एक ए, दो ए हुआ, दाहिने में छः तीन नौ यानी कि नब्बे, ठीक है। अब आप यहाँ पर ए का मान डायरेक्ट पता कर सकते हैं, दो से नब्बे को भाग दीजिएगा तो मिलेगा पैंतालीस, कितना मिलेगा पैंतालीस।
हाँ, यानी कि आप बोल सकते हैं क्या चीज़ कि ए बराबर ए बराबर 45 डिग्री, ए का मान आपको 45 डिग्री मिल गया। अब आप इसी का मान समीकरण एक में रख दीजिए, तो लिखेंगे समीकरण एक में क्या लिखेंगे, समीकरण एक में ए बराबर 45 डिग्री, ए बराबर 45 डिग्री, ठीक है। समीकरण एक में ए बराबर 45 डिग्री, ए बराबर कितना, तो 45 डिग्री रखने पर, रखने पर तो रख दीजिए क्या है, आप सीधा सीधा देखेंगे समीकरण एक को, समीकरण है एक है ए प्लस बी बराबर साठ, ए प्लस बी बराबर कितना है साठ है। इसमें आपको ए की जगह पर पैंतालीस रखना है, ठीक है, और प्लस में बी है तो बी रख देंगे, दाहिने में साठ है तो साठ रख देंगे। अब बढ़ जाइए आप आगे, जो बी है वो बी रहेगा, दाहिने में जो साठ है साठ रहेगा, पैंतालीस दाहिने जाएगा तो माइनस पैंतालीस डिग्री हो जाएगा। हम आपको ये चीज़ हल्का सॉल्व करके यहाँ पर दिखा देते हैं, तो आप यहाँ पर आइएगा तो आपको पता चलेगा कि बी का मान मुझे मिल चुका है। साठ में से पैंतालीस घटाएंगे तो पंद्रह डिग्री, साठ में से पैंतालीस घटाएंगे तो पंद्रह डिग्री मिलेगा। तो लिख दीजिएगा अतः ए बराबर मुझे मिला पैंतालीस डिग्री, ए बराबर मुझे मिला कितना पैंतालीस डिग्री, और बी बराबर जो मिला वो मिला पंद्रह डिग्री, पंद्रह डिग्री। ये आपका फाइनल आंसर है। अब देखिए कुछ क्वेश्चन में बात बोला गया था, <clears throat> बात बोला गया था क्वेश्चन में कि ए प्लस बी जो है वो जीरो से बड़ा होगा और नब्बे से छोटा या उसके बराबर होगा। तो पैंतालीस और पंद्रह जोड़िएगा तो मात्र साठ होता है, कितना होता है साठ। तो इसका मतलब ये साबित हो रहा है। दूसरा बोला था कि ए बराबर है और बी छोटा है, ए बड़ा है बी से, ए बड़ा है बी से, तो देखिए ए का मान पैंतालीस, बी का मान पंद्रह, दोनों बात सही हो रहा है यहाँ पर। अब प्यारे बच्चों हम बढ़ेंगे आगे आपके चार नंबर क्वेश्चन पर, जो कि सही गलत बताने वाला क्वेश्चन है। क्या पूछ रहा है बताइए कि निम्नलिखित में से कौन कौन सत्य हैं या असत्य हैं, कारण सहित अपने उत्तर की पुष्टि कीजिए। कारण आपको बताते हुए अपने उत्तर के बारे में बताना है कि कौन सही है कौन गलत है। तो सीधी बात है, देखिए पहला है कि साइन ए प्लस बी बराबर sine A into sine B, जो कि बिल्कुल ही गलत है। क्यों, इसमें क्या किया है देखिए, इसने साइन को गुना कर दिया ए से तो साइन ए लिख दिया, और फिर साइन को गुना कर दिया बी से तो प्लस में साइन बी लिख दिया। भाई साहब हमने आपको बताया है कि अगर साइन थीटा है तो साइन थीटा का मतलब गुणनफल नहीं होता है, यहाँ पर ये गुना जो है नहीं होता है, ये तो थीटा और त्रिकोणमितीय अनुपात के बीच में संबंध होता है। लेकिन इसने क्या कर दिया, इसने कर दिया गुना, इसने क्या कर दिया प्यारे बच्चों, गुना कर दिया, तो ये हो जाएगा आपका असत्य। क्या हो जाएगा पहला, पहला हो जाएगा असत्य। क्या होगा, तो असत्य होगा। दूसरा देखिए, थीटा में वृद्धि होने के साथ साइन थीटा के मान में भी वृद्धि होती है, ये बिल्कुल सत्य है। बिल्कुल क्या है, सत्य है। बोलेंगे कैसे सर ये सत्य है? तो आपने देखा था, मैंने बताया था अभी आपको कि जब साइन थीटा का मान जीरो डिग्री होता है तो साइन जीरो डिग्री का मान जीरो होता है, और जब थीटा का मान बढ़ा करके नब्बे कर दीजिएगा तो साइन थीटा का मान भी बढ़ जाता है और एक हो, हो जाता है। तो थीटा का मान जब बढ़ेगा तो साइन थीटा का मान भी क्या होगा, बढ़ेगा, ऐसा हम आपको बताए थे और वही सेम टू सेम है। बोला कि थीटा के थीटा में वृद्धि होने के साथ साइन थीटा के मान में भी वृद्धि होता है, एकदम सही। और दूसरा इसका उल्टा बताया था कि अगर थीटा के मान में वृद्धि होगा तो कॉस थीटा का मान जो है ना, कॉस थीटा का जो मान है वो घटेगा ना कि बढ़ेगा। तो इसके अकॉर्डिंग आपका जो बिल्कुल राइट आंसर है क्या हो जाएगा, वो आपको अब छुपा नहीं है, आपसे किसी से छुपा नहीं है। ये सत्य क्यों हुआ ये आप समझ सकते हैं बातों को। अगला क्वेश्चन है जस्ट आपके सामने कि थीटा में वृद्धि होने के साथ कॉस थीटा के मान में भी वृद्धि होता है, ये असत्य है। ये क्या है, असत्य है, क्योंकि थीटा के मान को बढ़ाते हैं तो कॉस थीटा का मान घटता है। ठीक है, नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर कि थीटा के सभी मानों पर साइन थीटा बराबर कॉस थीटा, ये भी क्या है सर, असत्य है। बोलेंगे कैसे ये असत्य है, तो थीटा के केवल एक मान पर ही साइन थीटा और कॉस थीटा बराबर होता है, केवल थीटा के 45 डिग्री पर साइन थीटा और कॉस थीटा बराबर होता है। जैसे साइन 45 डिग्री बराबर एक बट्टा रूट दो होता है और कॉस 45 डिग्री बराबर भी एक बट्टा रूट दो होता है। ऐसा नहीं है कि थीटा का कोई भी मान रख दीजिए तो साइन थीटा और कॉस थीटा बराबर होगा, ये बात गलत है। केवल एक ही मान पर ऐसा होता है। लेकिन ये क्या बोले हैं क्वेश्चन में, ये क्वेश्चन में बोले हैं कि थीटा के सभी मानों पर साइन थीटा बराबर कॉस थीटा, सभी मान पर बराबर नहीं होता है, थीटा के केवल 45 डिग्री पर ही ये बराबर होता है। पाँच नंबर है कि ए बराबर जीरो डिग्री पर कॉट ए परिभाषित नहीं है, तो आपने देखा भी है कि कॉट जीरो डिग्री का मान होता है अपरिभाषित। कॉट जीरो डिग्री का मान क्या होता है, अपरिभाषित होता है, और अपरिभाषित को ही तो बोलेंगे परिभाषित नहीं। तो ये बोलने का कोशिश कर रहा है कि कॉट जीरो डिग्री का मान अपरिभाषित होता है, जो कि बिल्कुल ही क्या है, सत्य है, बिल्कुल ही क्या है, सत्य है। तो इसमें भी आप जो है सत्य ऑप्शन क्या कर सकते हैं, सेलेक्ट कर सकते हैं। तो इस तरह से आपका जो ये प्रश्नावली है वो क्या हो जाता है, कंप्लीट हो जाता है। अब हम देखते हैं कि अगला जो प्रश्नावली है आपका उसके बारे में क्या है नहीं है, और आठ दशमलव तीन शुरू कर पाएंगे अभी या नहीं कर पाएंगे। तो चलो कर लेते हैं। आठ दशमलव तीन हम लोग क्या कर लेते हैं, शुरू कर लेते हैं, क्योंकि मतलब अच्छा खासा टाइम आपके पास अभी है। तो आठ दशमलव तीन शुरू करते हैं। आप भी ध्यान लगाने लगाकर सुनने की कोशिश कीजिएगा, कुछ भी नहीं है, बहुत ही सिंपल है। हमारे टॉपिक का नाम है पूरक कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपात। ये आठ दशमलव तीन के लिए जानना बहुत ही क्या है, जरूरी है। तो देखिएगा क्या होता है पूरक कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपात। पूरक कोण किसे कहते हैं? तो वैसा दो कोण जिसका योग नब्बे डिग्री हो, वैसा दो कोण जिसका योग नब्बे डिग्री हो उसे कहते हैं पूरक कोण। यहाँ पर मात्र छः फार्मूला याद रखना है, और ये छः फार्मूला साइन को कॉस में चेंज करने के लिए या कॉस को साइन में चेंज करने के लिए होगा, और टेन को कॉट में चेंज करने के लिए या कॉट को टेन में चेंज करने के लिए होगा। सेक को कॉसेक में चेंज कर सकते हैं इस फार्मूला के मदद से, या कॉसेक को सेक में आप इस फार्मूला के मदद से क्या कर सकते हैं, चेक कर सक चेंज कर सकते हैं। और इस सभी फार्मूला के हेल्प से ही आप आठ दशमलव तीन पूरा उड़ा ले जाएंगे। बिल्कुल सिंपल है, याद रखिएगा। पहला फार्मूला साइन नब्बे डिग्री माइनस थीटा होता है कॉस थीटा, और कॉस नब्बे डिग्री माइनस थीटा होता है साइन थीटा, तो ये दोनों एक दूसरे का उल्टा हो गया। दूसरा है टेन नब्बे डिग्री माइनस थीटा होगा कॉट थीटा, और कॉट नब्बे डिग्री माइनस थीटा होता है टेन थीटा, तो ये भी एक दूसरे क्या हो गया, उल्टा हो गया। सेक नब्बे डिग्री माइनस थीटा होगा आपका कॉसेक थीटा, और कॉसेक नब्बे डिग्री माइनस थीटा होता है सेक थीटा, तो ये एक दूसरे का क्या हो गया, अपोजिट हो गया। दो याद रखिए, दो अपने आप याद हो जाएगा। अब आप कहेंगे कि सर ये फार्मूला काम कहाँ आएगा, तो जब कभी भी आपको जो है ना आ, साइन को कॉस में चेंज करना होगा तो ये फार्मूला, अगर कॉस को साइन में चेंज करना होगा तो ये फार्मूला, टेन को कॉस कॉट में चेंज करना होगा तो ये, और बाकी के सभी फार्मूला भी आप इसी तरह से चेंज करने के लिए यूज करेंगे। चलिए इस फार्मूला को याद रखिएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। आठ दशमलव तीन में मात्र इतना ही फार्मूला पढ़ना है, कोई हवा बनाने की ज़रूरत नहीं है। बहुत सारे टीचर क्या करते हैं, एक ही बार आपको पूरा महाभारत फार्मूला लिखा देते हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए, जितना ज़रूरी है उतना उतना देते चलिए, आगे बढ़ते चलिए, आपका काम जो है आसान होगा और बच्चे भी जो है समझ पाएंगे। अब हम ही हमारा ही क्या था, एक ही बार सब फार्मूला लिखा देते तो आप फार्मूला के बोझ में दब जाते और कहते कि सर इतना ज़्यादा फार्मूला है। लेकिन देखिए आठ दशमलव तीन को बनाने के लिए मात्र इतना ही फार्मूला क्या है, काफ़ी है। चलिए हम बताते हैं कि आपको ये कैसे और कितना आसान चीज़ है। देखिएगा यहाँ पर आपको बोला गया आठ दशमलव तीन का पहला प्रश्न में कि निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। अजब बात है भाई साहब, यहाँ पर आपको जो पहला क्वेश्चन दिया गया है इसका मान कैसे निकालेंगे आप। आपको दिया गया है साइन अठारह डिग्री और बट्टे में दिया गया है कॉस बहत्तर डिग्री। क्या दिया गया है? तो कॉस बहत्तर डिग्री दिया गया। जरा आप बताइए कि आपको थीटा का मान किस किस का याद है? तो जीरो डिग्री का, तीस डिग्री का, पैंतालीस डिग्री का, साठ डिग्री का और नब्बे डिग्री का। बस इतना ही थीटा का मान आपको किसी भी त्रिकोणमितीय अनुपात के लिए क्या है, याद है। तो अब बात उठता है कि हमें जब साइन अठारह का मान याद ही नहीं है, कॉस बहत्तर का नाम हम मान हमने पढ़ा ही नहीं है, तो कैसे हम इसका मान निकालेंगे? तो देखिए इसका मान हम बहुत ही सिंपल तरीका से निकाल पाएंगे। आप जब इस तरह का क्वेश्चन आपके सामने आए तो सबसे पहले आप यह देखिएगा कि इस दोनों कोण का योग 90 डिग्री है कि नहीं। तो 18 और बहत्तर नब्बे डिग्री बिल्कुल ठीक। इसका मतलब यह दोनों पूरक कोण हैं। यह दोनों क्या है, पूरक कोण है। वैसा दो कोण जिसका योग 90 डिग्री होता है उसे कहते हैं पूरक कोण। और पूरक कोण वाला क्वेश्चन को आप कैसे बनाइएगा, आप साइन को या तो कॉस में चेंज कर दीजिए या कॉस को साइन में चेंज कर दीजिए, आपका काम जो है हो जाएगा। तो हम क्या कर रहे हैं वो आप ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा। हम कोशिश <clears throat> कर रहे हैं कि ये जो आपका आ, बिल्कुल ठीक है साइन है ना, साइन को हम सेम टू सेम रहने देते हैं। देखिएगा यहाँ पर हल्का पेन चेंज कर लेते हैं। साइन को सेम टू सेम रहने देते हैं। ऊपर में साइन अठारह है तो हम साइन अठारह ही रहने देते हैं और नीचे में जो कॉस है ना उसको साइन में बदल देते हैं। कॉस को किस में बदल देते हैं, साइन में। तो आप देखिए कि कॉस को साइन में बदलने के लिए जाइएगा तो क्या लिखिएगा, कॉस को साइन में बदलने के लिए जाइएगा तो लिखिएगा साइन नब्बे डिग्री माइनस थीटा। क्या लिखिएगा, साइन नब्बे डिग्री माइनस थीटा। तो कॉस थीटा को जब साइन में बदलना हो तो फार्मूला लिखेंगे साइन नब्बे डिग्री माइनस थीटा, यानी कि नीचे में जो कॉस है इसको साइन में बदलना है तो हम लिखेंगे साइन साइन नब्बे डिग्री माइनस थीटा। तो सर थीटा कौन, ये वाला थीटा ही हमेशा थीटा कहलाएगा। तो नब्बे डिग्री माइनस क्या होगा, बहत्तर डिग्री। अब आप बढ़ जाइए आगे और आगे देखिए ऊपर जो आपका साइन अठारह डिग्री है वो साइन अठारह डिग्री ही होगा। नीचे में क्या होगा, तो साइन और नब्बे में से बहत्तर घटा लीजिए तो यहाँ पर आपका हो जाएगा कितना, तो साइन और नब्बे में से बहत्तर घटाएंगे तो अठारह डिग्री होगा। कितना डिग्री होगा, अठारह डिग्री। अब जब आप सेम चीज़ को सेम चीज़ से भाग देते हैं तो क्या होगा, तो साइन अठारह से साइन अठारह कट जाएगा एक से, कितना से, एक मरतबे ये यहाँ पर जो है ना कैंसिल हो जाएगा, एक मरतबे क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो आपका फाइनल आंसर क्या हो गया, एक हो गया। सीधा समझिए ना कि साइन अठारह को साइन अठारह से भाग देना है तो एक ही होगा। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कितना आसानी से आपने इस क्वेश्चन का क्या कर लिया, जवाब निकाल दिया। तो जब आपको इस तरह का क्वेश्चन पूछे पूरा कोण वाला तो आप ऐसे ही क्या करेंगे, बनाएंगे। दूसरा क्वेश्चन हम देखने जा रहे हैं जो कि सेम टू सेम इसी तरह का है। दूसरा में आपको दिया गया आपका टेन छब्बीस डिग्री, टेन छब्बीस डिग्री दिया गया है और बट्टे में दिया गया कॉट चौंसठ डिग्री। क्या दिया गया है, कॉट चौंसठ डिग्री दिया गया है। अब आप ध्यान से देखिए कि दोनों कोण को जोड़ते हैं तो नब्बे डिग्री होता है। छब्बीस और चौंसठ कितना हो रहा है, नब्बे डिग्री हो रहा है। तो छब्बीस चौंसठ नब्बे डिग्री हो रहा है, तो काम क्या करेंगे समझिए। तो हम तो छब्बीस का मान जानते नहीं है, चौंसठ का भी मान नहीं जानते हैं, तो हम एक को चेंज करेंगे, या तो ऊपर का को चेंज कर दीजिए या नहीं तो नीचल का को चेंज कर दीजिए। तो हम नीचा वाला ही चेंज करते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ऊपर वाले को सेम टू सेम लिख देंगे। जो आपका टेन छब्बीस है, टेन छब्बीस डिग्री है, उसको सेम टू सेम लिख दिए। फिर कॉट चौंसठ जो है इसको टेन में बदलना है, तो कॉट को टेन में बदलने के लिए होता है कॉट थीटा बराबर फार्मूला होता है टेन नब्बे डिग्री माइनस थीटा, टेन नब्बे डिग्री माइनस थीटा। तो थीटा का मान यहाँ पर है चौंसठ, थीटा का मान कितना है, चौंसठ है। अब आपका आंसर आ जाएगा। ऊपर में जो प्यारे बच्चों आपका टेन छब्बीस है वो टेन छब्बीस डिग्री ही लिखिए। नीचे में आपके पास देख लीजिए कि टेन नब्बे में से चौंसठ घटाइएगा तो छब्बीस डिग्री ही मिलेगा। तो फिर से वही सिचुएशन आया कि नहीं आया, कौन सा सिचुएशन, तो टेन छब्बीस डिग्री बट्टे टेन छब्बीस डिग्री। तो टेन छब्बीस को टेन छब्बीस से भाग दीजिएगा तो ये कैंसिल कैंसिल कट जाएगा, ये क्या हो जाएगा, कट जाएगा, ठीक है। और कट गया, एक मरतबे कटा, कितना मरतबे कटा कटा सर, एक से, तो ये आपका फाइनल आंसर देगा एक। इसी तरह से आप इसके तीसरा प्रश्न को भी क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं। तीसरा प्रश्न में क्या है, तो आपको दिया गया है कॉस अड़तालीस डिग्री, कॉस कितना डिग्री, अड़तालीस डिग्री, और माइनस में साइन बयालीस डिग्री है, कितना है, तो आपको दिया गया है साइन बयालीस डिग्री, साइन बयालीस डिग्री दिया गया। अब क्या करेंगे वो ध्यान लगाइए। तो करना यह है कि जो कॉस अड़तालीस है और साइन बयालीस है, न तो आपको अड़तालीस डिग्री का मान याद है न ही बयालीस डिग्री का मान याद है। तो आप करेंगे क्या, अड़तालीस और बयालीस देख रहे हैं कि नब्बे पुर रहा है, तो इसमें आप पूरा कोण वाला जो सूत्र है वो लगा देंगे। यहाँ पर कॉस अड़तालीस को सेम टू सेम रहने देते हैं, कॉस अड़तालीस को सेम टू सेम रहने देते हैं और माइनस में है साइन बयालीस। साइन को हम कॉस में चेंज करना चाहते हैं तो साइन थीटा बराबर होता है cos नब्बे degree minus theta, cos नब्बे डिग्री माइनस थीटा। थीटा का मान है प्यारे बच्चों बयालीस, थीटा का मान कितना है, बयालीस है। अब आप आगे बढ़िए तो क्या होगा, ये कॉस अड़तालीस आपको दिख रहा है, तो बिल्कुल सर कॉस अड़तालीस डिग्री तो दिख रहा है।
और बीच में माइनस है तो माइनस, और कॉस नब्बे में से बयालीस घटाइएगा तो फिर ये कॉस अड़तालीस डिग्री ही होगा। तो यहाँ पर आप देखिए कि कॉस अड़तालीस में से कॉस अड़तालीस घटाइएगा तो मिलेगा जीरो आंसर। आंसर कितना मिलेगा, जीरो मिलेगा। ये भी आपका आंसर है और ये भी आपका क्या है, आंसर है। तो तीन तो ऐसे ही बना दिए हम, चौथा का भी आंसर जीरो ही होगा। देख लीजिए हम चौथा भी बना देते हैं। यहाँ पर हम क्या करते हैं, चौथा बना देते हैं। क्या है चौथा में, तो चौथा में दिया गया कॉसेक इकतीस डिग्री माइनस सेक उनसठ डिग्री। यहाँ पर लिख लीजिएगा जो दिया गया है, क्या दिया गया है, कॉसेक इकतीस डिग्री आ माइनस, अच्छा कॉस इकतीस लिख दिया भाई, C O S C O S E C, cosec इकतीस डिग्री है और माइनस है सेक, सेक उनसठ डिग्री। अब इसमें आप किसी एक को चेंज कर दीजिए। तो हम क्या करते हैं, कॉसेक इकतीस को रहने ही देते हैं, ठीक है। या फिर आप कहेंगे कि सर आप हमेशा उसको ही चेंज करते हैं, चलो भाई कर देते, कोई दिक्कत नहीं। जो आपका सी ओ एस ई सी इकतीस डिग्री है, इसको सेम टू सेम क्या करेंगे हम, कॉसेक इकतीस डिग्री ही क्या करेंगे यहाँ पर लिखेंगे। इकतीस डिग्री था तो इकतीस लिख देते हैं, यहाँ भी इकतीस ही लिखेंगे, माइनस है तो माइनस। और सेक थीटा को कॉसेक थीटा में बदलेंगे तो फार्मूला होगा सेक थीटा बराबर cosec C O S E C, cosec नब्बे डिग्री माइनस थीटा, हाँ नब्बे डिग्री माइनस थीटा, थीटा का मान कितना है उनसठ, थीटा का मान कितना है उनसठ डिग्री। अब आप इसको सॉल्व कर लीजिए, तो सॉल्व करिएगा तो इधर जो सी ओ एस ई सी इकतीस डिग्री है वो रहेगा, आ माइनस में यहाँ पर सी ओ एस ई सी तो है ही, नब्बे में से उनसठ घटाइएगा तो यहाँ पर मिलेगा इकतीस डिग्री। बस आपका फाइनल आंसर हो जाएगा यहाँ पर जीरो। फाइनल आंसर क्या होगा, जीरो होगा। यानी कि आप बोल सकते हैं यहाँ पर जीरो आंसर आपका होगा, क्योंकि आप पाँच में से पाँच घटाते हैं तो जीरो होता है। उसी तरह से कॉसेक इकतीस में से कॉसेक इकतीस घटाइएगा तो भी जीरो ही होगा। क्या होगा, जीरो ही होगा। चलिए अब हम इसी तरह आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्नों को क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो आ जाइए देखते हैं हम लोग इसके दूसरा नंबर प्रश्न को। तो समझिएगा क्या है, नहीं है, क्या करना है, नहीं करना है। दूसरा नंबर प्रश्न हम लोग समझते हैं क्या बोला गया है, दिखाइए कि इतना जो है बराबर है एक के और इतना जो है बराबर है जीरो के। तो कैसे दिखाएंगे, आइए जब हम हल करने के लिए आएंगे तो सबसे पहला को दिखाने की कोशिश करेंगे। पहला में एल एच एस को सॉल्व करके आर एच एस अगर मिल जाता है तो बोलेंगे ये सही है, प्रूव्ड हो गया। और नहीं आता है तो बोलेंगे प्रूव्ड नहीं होगा हुआ। तो हम सबसे पहले चलेंगे एल एच एस से। एल एच एस में क्या दिया गया है, तो एल एच एस में दिया गया है आपको टेन अड़तालीस डिग्री, ठीक है, एंड इंटू में टेन तेईस डिग्री, टेन अड़तालीस इंटू कितना दिया गया है, तो टेन तेईस डिग्री दिया गया है, फिर इंटू टेन बयालीस दिया गया है, टेन बयालीस डिग्री दिया गया है और टेन सड़सठ भी दिया गया है। कितना दिया गया है, टेन सड़सठ। इसको सॉल्व करने के लिए जाएंगे, यहाँ पर ध्यान से देखिएगा तो अड़तालीस जो है बयालीस के पूरक है और तेईस जो है वो सड़सठ के पूरक है। तो जिसका जोड़ा लग रहा है उसमें से किसी एक को चेंज करना है। तो ये दो अलग है और इसी का पूरक ये दोनों है, तो हम इसी दोनों को चेंज करने का कोशिश करते हैं, ठीक है, और बाकी को क्या रहने देंगे, इस दो को सेम रहने देंगे। तो चलिए आप देखिएगा कि हम क्या करते हैं। यहाँ पर हम करना क्या चाहते हैं कि जो आपका बाएं में टेन अड़तालीस है वगैरह है उसको हम सेम टू सेम रहने देना चाहते हैं। तो यहाँ पर टेन अड़तालीस को टेन अड़तालीस लिखते हैं एंड जो टेन तेईस डिग्री है उसको तेईस लिखते हैं। लेकिन टेन बयालीस को हम कॉट में चेंज करना चाहते हैं। टेन बयालीस को किस में चेंज करना चाहते हैं, कॉट में। तो टेन को अगर कॉट में चेंज करना है तो टेन थीटा बराबर होता है कॉट नब्बे डिग्री माइनस थीटा, कॉट नब्बे डिग्री माइनस थीटा, और थीटा का मान कितना है सर, तो बयालीस डिग्री है। फिर यहाँ पर टेन सड़सठ को चेंज करेंगे कॉट में तो टेन थीटा बराबर होता है कॉट नब्बे डिग्री माइनस थीटा, तो नब्बे डिग्री माइनस थीटा, थीटा कितना है सर, तो सड़सठ है। अब आप इसको आगे सॉल्व कीजिए तो क्या देखने को मिलेगा, देखिए ये जो आपको टेन अड़तालीस डिग्री मिल रहा है वो रहने दीजिए, फिर जो आपको टेन तेईस डिग्री मिल रहा है वो भी आप रहने दीजिए। ये कॉट कितना होगा बताइए, ये कॉट कितना होगा, तो नब्बे में से बयालीस घटाइएगा तो अड़तालीस ही होगा। फिर यहाँ पर भी कितना होगा, तो ये कॉट कितना होगा, नब्बे में से सड़सठ घटाइएगा तो तेईस होगा, कितना होगा, तेईस होगा। अब आप क्या कर लीजिए, जो आपका टेन अड़तालीस है, टेन कितना है, अड़तालीस डिग्री, इसके साथ आप जो है लिख लीजिए कॉट अड़तालीस को, तो हम इसके साथ लिख लेते हैं कॉट अड़तालीस डिग्री को, ठीक है। और फिर जो आपके पास यहाँ पर टेन तेईस है, क्या है, टेन तेईस डिग्री है, इसको लिख लीजिए कॉट तेईस डिग्री के साथ, कॉट तेईस डिग्री के साथ लिख लीजिए। अब आप बताइए कि क्या आंसर होगा, तो टेन अड़तालीस और कॉट अड़तालीस, tan theta into cot theta बराबर होता है one, tan theta into cot theta बराबर क्या होता है, वन होता है। यानी कि टेन अड़तालीस को कॉट अड़तालीस से गुना कीजिएगा तो वन होगा। सर नहीं समझ में आ रहा है, आपको समझ में आएगा कब, हल्का आगे आपको मैं यही सब सूत्र बताने वाला हूँ।
कि क्या होता है टेन अड़तालीस और कॉट अड़तालीस, ये सब। तो आप लोग क्या कीजिएगा, समझिएगा कि tan theta into cot theta one होता है, यहाँ पर कुछ नहीं है तो क्या है, गुना है, और फिर यहाँ पर टेन तेईस गुने कॉट तेईस, लेकिन शर्त है कि थीटा एक जैसा होना चाहिए, ठीक है। तो थीटा एक जैसा करने के लिए ही तो हमने दोनों को एक एक कोष्ठ में क्या किया है, लिखने का प्रयास किया है। तो टेन तेईस इंटू कॉट तेईस भी क्या होगा, वन होगा। तो यहाँ पर आप वन गुने वन कीजिएगा तो वन आएगा। आप चले थे एल एच एस से और पहुँच गए आर एच एस पर, यही ना आर एच एस था भाई, यही ना आपका आर एच एस था, यानी कि एल एच एस और आर एच एस दोनों बराबर हैं, ठीक है। एल एच एस और आर एच एस बराबर है, ये हो गया proved, P R O V E D हो गया, ठीक है। तो एक को तो हमने प्रूव्ड कर दिया। अब दूसरा भी आप इसी तरह से क्या कर सकते हैं, प्रूव्ड कर सकते हैं। चलिए देखते हैं दूसरा को कैसे हम प्रूव्ड करेंगे। तो दूसरा में क्या है, कॉस अड़तीस कॉस बावन। चलिए हम दूसरा को जब सॉल्व करने के लिए जाएंगे तो एल एच एस में जो दिया गया उसको लिखते हैं, ठीक है। एल एच एस क्या है, तो यहाँ पर दिया गया था सर कॉस अड़तीस डिग्री, एक मिनट, हाँ अड़तीस ही था, तो कॉस अड़तीस डिग्री और इंटू में था कॉस बावन डिग्री, इंटू क्या था तो कॉस बावन डिग्री था, एंड बीच में माइनस था तो हम लिख देंगे माइनस, और फिर क्या होगा साइन अड़तीस साइन बावन, तो साइन अड़तीस साइन बावन लिख देंगे हम। यहाँ पर क्या लिखेंगे, लिखेंगे साइन अड़तीस डिग्री इंटू साइन बावन डिग्री, साइन कितना डिग्री लिखेंगे, बावन डिग्री। अब क्या करूं सर, तो अब आपको क्या करना है वो आप ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा। या तो आप इस दोनों कॉस को साइन में बदल दीजिए, या नहीं तो इस दोनों साइन को कॉस में बदल दीजिए। तो हम इस दोनों साइन को कॉस में बदलने का करते हैं हम सफल प्रयास। तो चलिए आप देखिएगा कि क्या होगा, कैसे होगा। बाएं में जो भी चीज़ है उसको सेम टू सेम आप रहने दीजिए। तो क्या है सर बाएं में, बाएं में है आपका कॉस अड़तीस डिग्री, ठीक है, इंटू कॉस कॉस बावन डिग्री, ठीक है, माइनस है तो माइनस। साइन को कॉस में बदलना है तो साइन थीटा बराबर होता है कॉस नब्बे डिग्री माइनस थीटा, और थीटा है अड़तीस डिग्री। फिर यहाँ पर आ, देखेंगे साइन बावन को बदलना चाहेंगे कॉस में तो होगा कॉस नब्बे डिग्री माइनस थीटा, तो थीटा है बावन तो लिखेंगे यहाँ पर बावन। अब आप आ जाइए आगे, जो आपको यहाँ पर कॉस अड़तीस डिग्री दिखाई दे रहा है इंटू कॉस बावन डिग्री दिखाई दे रहा है वो लिख लीजिए, माइनस है तो माइनस। और यहाँ पर देखिए कॉस तो होगा नब्बे में से अड़तीस घटाइएगा तो ये बावन डिग्री होगा। फिर ये कॉस होगा नब्बे में से बावन घटाइएगा तो ये अड़तीस डिग्री होगा, कितना होगा, अड़तीस डिग्री होगा।
तो आप देख सकते हैं कि ये और ये दोनों बराबर है, दोनों एक ही चीज़ है। यहाँ पर भी है कॉस अड़तीस कॉस बावन, यहाँ भी है कॉस अड़तीस इंटू कॉस बावन। तो जब सेम चीज़ में से सेम चीज़ को घटाते हैं तो आपको प्यारे बच्चों पता होना चाहिए कि आंसर मिल जाएगा जीरो, और यही आपका आर एच एस है, मतलब एल एच एस से चले तो आर एच एस पर पहुंच गए, यानी कि ये हो गया P R O V E D, क्योंकि L H S R R H S यहाँ पर दोनों बराबर रहा होगा, एक ही जैसा रहा होगा, इसीलिए आपको ये यहाँ पर जो है देखने को जो है मिल गया। ठीक है, अब बढ़ते हैं आगे, हम अगले प्रश्न पर करेंगे बहुत ही करारा प्रहार। एक मिनट आप लोग जो है इस क्वेश्चन को देखिए, तब तक हम पानी पी लेते हैं एक, ठीक है। चलिए आ, इस क्वेश्चन को देखिएगा, पूरे हम पानी पी के ताज़ा हो चुके हैं, तो बहुत सारे क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। समझिएगा क्या है यहाँ पर। क्वेश्चन है कि यदि टेन टू ए बराबर कॉट ए माइनस अठारह डिग्री, जहाँ टू ए एक न्यून कोण है, तो ए का मान ज्ञात कीजिए। वेरी सिंपल, देखिएगा कैसे है ये, वेरी सिंपल। जब हम हल करने जाएंगे तो जो दिया गया उसको लिख लेंगे, ठीक है, लिखेंगे दिया गया है। क्या दिया गया है, तो आपको दिया गया टेन टू ए बराबर कॉट ए माइनस अठारह डिग्री, टेन टू ए बराबर कॉट ए माइनस अठारह डिग्री, ए माइनस अठारह डिग्री। अब इसको आप सॉल्व कीजिए, सॉल्व कीजिएगा तो क्या होगा समझिए। मैं चाहता हूं कि ये टेन कॉट हट जाए, लेकिन हटेगा कैसे, देखिए ये टेन टू थीटा है, टेन टू ए है, तो इसको मानिए थीटा, तो ये टेन थीटा हो गया। कितना हो गया, टेन थीटा। हम टेन थीटा को कॉट थीटा में बदलना चाहते हैं, तो आप टेन को अगर कॉट में बदलना चाहते हैं तो लिखिएगा कॉट नब्बे डिग्री माइनस थीटा, नब्बे डिग्री माइनस थीटा, थीटा कितना है, टू ए है, तो यहाँ पर टू ए लिख देंगे। दाहिने में जो है कॉट ए माइनस अठारह डिग्री वो सेम टू सेम रहेगा। यहाँ पर अब फ़ायदा क्या होगा ये देखिएगा। फ़ायदा ये होगा कि दोनों तरफ आपको कॉट दिख रहा है तो कॉट से कॉट क्या होगा, कट जाएगा। कॉट से कॉट क्या हो गया, <clears throat> कट गया। यही तो मैं चाहता था, इसीलिए मैंने टेन थीटा को कॉट थीटा में बदला था। बाएं में देखिएगा तो बचा हुआ है नब्बे डिग्री माइनस टू ए और दाहिने में है ए माइनस अठारह डिग्री, ए माइनस अठारह डिग्री। कमाल की बात है, माइनस टू ए जो दिख रहा है वो रहेगा, ए को बाएं लाइएगा तो ये माइनस ए हो जाएगा। दाहिने में पहले से माइनस अठारह डिग्री बैठा है, ये नब्बे जाएगा तो माइनस नब्बे डिग्री होगा, नब्बे जाएगा तो क्या होगा, माइनस नब्बे डिग्री होगा। और फिर माइनस टू ए और माइनस एक ए, ये हो जाएगा माइनस थ्री ए, कितना होगा, माइनस थ्री ए होगा। अब क्या करूं, दाहिने देखूं सर, नब्बे में अठारह जोड़िएगा तो एक सौ आठ होगा, माइनस एक सौ आठ, बिल्कुल माइनस एक सौ कितना होगा सर, आठ डिग्री होगा, माइनस एक सौ आठ डिग्री हो गया। अब तो आपका आंसर ही आ गया, अब तो सोचना है ही नहीं कैसे आंसर आ गया। तो देखिए यहाँ पर माइनस से प्यारे बच्चों माइनस कटा, तीन से एक सौ आठ को भाग दीजिएगा कितना होगा, तो सर तीन तिया नौ, तीन तिया कितना नौ, तो दस में से नौ गया तो एक, एक पर आठ आया तो अठारह और तीन छक्के अठारह, यानी कि आपको ए का मान मिल गया। आपको प्यारे बच्चों ए का मान मिल गया, ए बराबर कितना मिला छत्तीस डिग्री। छत्तीस डिग्री आपका फाइनल क्या हो जाएगा, आंसर ही हो जाएगा, जो कि यह एक न्यून कोण है। छत्तीस गुना बहत्तर होगा तो भी तो न्यून कोण ही हुआ, तो ए का मान निकल गया। इस तरह से आप ए का मान निकालिएगा। चलिए हम देखिए कितना सिंपल है, और त्रिकोणमिति को बच्चे और टीचर लोग हवा बना कर रखते हैं, जो कि है कुछ भी नहीं। आप आराम से हाँ इस तरह के क्वेश्चंस वगैरह क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं। अब बढ़ते हैं आगे, अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला और इससे भी आसान है। यदि टेन ए बराबर कॉट बी दिया है तो सिद्ध कीजिए कि ए प्लस बी बराबर नब्बे डिग्री होगा। बिल्कुल होगा भाई नब्बे डिग्री। चलिए हम इसको हल करके ही आपको क्या कर देते हैं, बता देते हैं। जो पहले दिया गया है उसको क्या कर लेंगे हम लोग, लिख लेंगे, लिखेंगे दिया गया है। क्या दिया गया है, तो आपको टेन ए बराबर कॉट बी दिया है, कॉट बी दिया गया है। आप क्या कीजिए, हम चाहते हैं कि टेन और कॉट हट जाए, इस दुनिया से ख़त्म हो जाए। तो कैसे ख़त्म होगा देखिए, बाएं में जो टेन ए है इसको टेन ए ही रहने देते हैं, लेकिन दाहिने में जो कॉट बी है इसको हम टेन में बदलना चाहते हैं। तो कॉट थीटा बराबर होता है टेन नब्बे डिग्री माइनस थीटा, टेन नब्बे डिग्री माइनस थीटा।
और थीटा यहाँ पर बी है तो हम यहाँ पर लिख देंगे बी। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि टेन तो नानी गाँव जाने के लिए तैयार है, टेन से टेन क्या हो जाएगा, कट जाएगा। तो क्या बचा सर अब आपके पास, तो सिंपल सी चीज़ बच रहा है, बच यूँ रहा है कि ये ए जो है वो ए है बाएं में, दाहिने में जो ये बी दिख रहा है ना, इस बी को बाएं लाइएगा तो <clears throat> अच्छा एक काम करो, एक स्टेप और हम इसको नमराते हैं, बोलो दाहिने में इतना ही बचा हुआ है कि नहीं। अब आप क्या कीजिए, ए को ही लिखिए, दाहिने से बी लाएंगे तो माइनस बी है तो प्लस बी हो जाएगा, और दाहिने में ऑलरेडी नब्बे है। यही तो आपको सिद्ध करना था कि ए बराबर ए प्लस बी बराबर नब्बे डिग्री, तो ए प्लस बी बराबर नब्बे डिग्री ये हो गया हमारा P R O V E D, यानी कि प्रूव्ड हो गया ये। कोई दिक्कत है तो आप पूछ सकते हैं, बताने के लिए हम क्या हैं तैयार हैं आपको। अब बढ़ते हैं आगे और अगला प्रश्न क्या करेंगे हम लोग, समझने सीखने की करेंगे बहुत ही ज़बरदस्त वाला कोशिश। तो चलो भाई साहब, दो ही तीन क्वेश्चन और बचा है तो हम उसको निपटा ही लेते हैं। यहाँ पर आपके सामने आ चुका है प्यारे बच्चों पाँच नंबर क्वेश्चन, जो कि ये भी बहुत सिंपल है। सेक चार ए बराबर कॉसेक ए माइनस बीस डिग्री है, तो चार ए एक न्यून कोण है, तो आपको ए का मान ज्ञात करना है। सिंपल है, ए का मान आप आराम से ज्ञात कर सकते हैं। देखिए जब हम हल करने के लिए जाएंगे तो जो दिया गया उसको क्या करेंगे, लिख लेंगे। तो लिखेंगे दिया गया है, क्या लिखेंगे, दिया गया है। क्या दिया गया है, तो देखिए यहाँ पर आपको दिया गया है <clears throat> सेक चार ए और बराबर में cosec C O S E C cosec A minus बीस डिग्री, ए माइनस बीस डिग्री, यानी कि ये देख सकते हैं आप। अब क्या होगा सर, तो अब सिंपल सी बात है, अब आप हम चाहते हैं कि सेक और कॉसेक ख़त्म हो जाए, तो हम क्या करेंगे, इस सेक ए को, ये सेक चार ए जो है ना, ये चार ए थीटा है, चार ए क्या है, थीटा है, तो सेक को हम कॉसेक में बदलना चाहते हैं, तो सेक थीटा बराबर होता है cosec C O S E C नब्बे डिग्री माइनस थीटा, नब्बे डिग्री माइनस थीटा, और थीटा है चार ए, तो यहाँ पर हम चार ए लिख देंगे। दाहिने में जो है उसको सेम टू सेम लिखेंगे, क्या है, C O S E C cosec A minus बीस डिग्री। अब इसको हम सॉल्व करेंगे। सॉल्व करने के लिए जाइएगा तो सिंपल सी बात है, कॉसेक से कॉसेक कट जाएगा, कॉसेक से कॉसेक जैसे ही कटा तो क्या होगा, ये नब्बे डिग्री माइनस चार ए दिख रहा है, नब्बे डिग्री और माइनस चार ए दिख रहा है, दाहिने में ए माइनस बीस डिग्री दिख रहा है, ए माइनस बीस डिग्री दिख रहा है, आपको ए का मान निकालना है। तो माइनस चार ए जो है इसको बाएं रखिए, दाहिने से एक ए लाइएगा तो माइनस ए होगा, दाहिने में माइनस बीस डिग्री है तो वो माइनस बीस डिग्री रहेगा। बाएं में आपके पास प्लस नब्बे है, दाहिने जाके माइनस नब्बे हो जाएगा। अब आप आगे सॉल्व कीजिएगा तो माइनस चार ए और माइनस एक ए, ये माइनस पाँच ए हो जाएगा, दाहिने में नब्बे बीस हो जाएगा माइनस एक सौ दस। अब आपका यहाँ से ही खेला है ख़त्म, माइनस से माइनस कट जाएगा, पाँच से एक सौ दस को भाग दीजिएगा तो पाँच दूना दस और फिर पाँच दूना दस यानी कि बाईस डिग्री। कितना डिग्री हो गया? बाईस डिग्री हो गया। बाएं में बचा आपका ए, दाहिने में बाईस, दाहिने में है बाईस डिग्री। तो यही तो आपका फाइनल आंसर है। सिंपल से आप इसे क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं, बस <clears throat> समझने वाली तो बात थी। हम देखते हैं अब अगले क्वेश्चन नंबर छः को। क्वेश्चन नंबर क्या आपको देखेंगे, हम छः को देखेंगे। ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, तो कोई बड़ी सी बात जो है इसमें <clears throat> है नहीं। क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि यदि ए बी सी त्रिभुज ए बी सी के अंतःकोण हो तो दिखाइए कि साइन बी प्लस सी बट्टे टू बराबर कॉस ए बट्टे टू होगा। चलो भाई दिखाएंगे क्या, पूरा फोड़ देंगे क्वेश्चन को, धज्जी धज्जी उड़ा देंगे, सिंपल है। जब हम हल करने के लिए जाएंगे तो क्या करेंगे सो आप समझिएगा। क्वेश्चन में जो दिया है उसी पर बात करेंगे। क्वेश्चन में बोला कि ए बी सी त्रिभुज का अंतःकोण है, तो लिखेंगे चूंकि चूंकि ए बी और सी त्रिभुज त्रिभुज ए बी सी का अंतःकोण है, त्रिभुज ए बी सी का अंतःकोण है, त्रिभुज ए बी सी का क्या है, अंतःकोण है। अब आप सभी जानते हैं कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग क्या होता है, एक सौ अस्सी डिग्री होता है। चूंकि ये त्रिभुज ए बी सी का अंतःकोण है इसीलिए सभी को जोड़ेंगे तो मिलेगा एक सौ अस्सी डिग्री, यानी कि इसीलिए ए प्लस बी प्लस सी बराबर होगा एक सौ अस्सी डिग्री, क्योंकि हमने आपको बताया था कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी डिग्री होता है। अब हम क्या करेंगे, जो आपका A plus B plus C है इसमें भी दो से भाग दे देंगे, और दाहिने में जो 180 है उसमें भी हम दो से भाग दे देंगे। दो से भाग देने से क्या होगा, देखिएगा यहाँ पर आप दोनों तरफ भाग दे सकते हैं, ऐसा प्रावधान है गणित में। दो से भाग दीजिएगा तो ये हो जाएगा नब्बे डिग्री। कितना हो जाएगा, नब्बे डिग्री हो जाएगा। अब आप एक काम कीजिए, यहाँ पर काम क्या है, आप देखिए यहाँ पर बाएं बाएं में आप देखिएगा तो ये है B plus C, A plus B plus C बट्टे दो, यानी कि ये जो दो है ए के नीचे भी है, बी के नीचे भी है और सी के नीचे है, और सबके जो है ना आ, बीच में प्लस लगा हुआ है। तो आप बताइए हम इस A plus B plus C बट्टे दो को ए बट्टा दो, ठीक है, ए बट्टा दो और प्लस बी प्लस सी बट्टा दो लिख सकते हैं कि नहीं? बोलेंगे यस सर लिख सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि हमने देखा है कि ये तो दोनों तीनों के नीचे था तो हम इसको अलग कर दिए हैं, केवल ए को केवल क्या कर दिए हैं, अलग कर दिए। अभी भी दो ए के नीचे भी है और बी प्लस सी के नीचे भी है, और दाहिने में कितना है, <clears throat> तो दाहिने में है नब्बे डिग्री, दाहिने में क्या है नब्बे डिग्री। आप एक काम कीजिए, अब आप काम अब आपको करना ये है कि जो आपको बी प्लस सी दिख रहा है <clears throat> बट्टे में दो, उसको रहने दीजिए। दाहिने में है आपका नब्बे डिग्री एंड ए बट्टे टू को दाहिने भेजिएगा तो माइनस ए बट्टे टू होगा, माइनस ए बट्टे क्या होगा, टू होगा, ठीक है। अब इसका नाम आप जो है ना मतलब समीकरण एक यहाँ पर दे दीजिए ताकि आपको आगे इसे पहचानने में फिर जो है मदद मिल सके। तो मिलेगा भी मदद, देखिएगा क्या मदद मिलने वाला है यहाँ पर। <clears throat> अब इसका मतलब है कि b प्लस सी बट्टे टू के जगह पर नब्बे डिग्री माइनस ए बट्टे टू लिख सकते हैं, क्योंकि ये दोनों बराबर हैं। दोनों क्या है, बराबर है, ऐसा हम नहीं, ये समीकरण एक बता रहा है कि दोनों क्या है, बराबर है। अब क्या करेंगे, तो अब हम जो है आगे बढ़ेंगे और यहाँ पर ही कर देते हैं कारनामा, लिखेंगे आ, अब प्रश्न के एल एच एस से, ठीक है, लिखेंगे या फिर ऐसे लिख दीजिए, अब एल एच एस बराबर एल एच एस में देख लीजिए ये है प्यारे बच्चों, तो आ, <clears throat> लिखिए क्या दिया गया है एल एच एस में, दिया गया है साइन बी प्लस सी बट्टे टू, साइन बी प्लस सी बट्टे क्या दिया गया है, टू दिया गया है। अब आप ही बताइए जो ये साइन है इसको हम साइन लिख सकते हैं, बी प्लस सी बट्टे टू के जगह पर नब्बे डिग्री माइनस ए बट्टे टू लिख सकते हैं कि नहीं? बोलेंगे यस सर लिख सकते हैं। क्यों लिख सकते हैं, क्योंकि दोनों बराबर हैं। तो जो बी प्लस सी बट्टे टू है उसके जगह पर हम लिखने वाले हैं नब्बे डिग्री माइनस ए बट्टे टू, नब्बे डिग्री माइनस ए बट्टे टू लिखने वाले हैं।
अब इससे क्या होगा वो समझने की कोशिश कीजिएगा। अब इससे फ़ायदा ये होगा कि यहाँ पर आपको सिचुएशन मिल रहा है साइन नब्बे डिग्री माइनस थीटा, थीटा के जगह पर है एक बट्टे दो, तो साइन नब्बे डिग्री माइनस थीटा जो है प्यारे बच्चों वो होता है कॉस थीटा, और थीटा का मान है ए बट्टे दो, ए बट्टे क्या है दो है। साइन नब्बे डिग्री माइनस थीटा को कॉस थीटा लिख सकते हैं कि नहीं सर, लिख सकते हैं, और ये कॉस ए बट्टा टू हो गया। और यही तो प्यारे बच्चों आर एच एस है, यही तो आर एच एस है, देख लो कॉस ए बट्टे टू यानी कि एल एच एस से, से चले हैं तो आर एच एस पे पहुंच गए हैं। तो ये हो गया proved, P R O V E D. यही तो आपको दिखाने के लिए बोला गया था, यही तो आपको सिद्ध करने के लिए बोला गया था। तो आप ऐसे क्या करेंगे, इसको दिखाएंगे। चलिए हम बढ़ते हैं आगे और अगला देखेंगे सात नंबर प्रश्न। सात नंबर प्रश्न क्या बोल रहा है, जरा आप भी उस पर गौर कीजिएगा। गौर करने वाली बात क्या है, साइन सड़सठ डिग्री प्लस कॉस पचहत्तर डिग्री को जीरो और पैंतालीस डिग्री के बीच के कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपातों के पदों में व्यक्त करना है। यानी कि जो यहाँ पर आपको थीटा सड़सठ और पचहत्तर दिख रहा है उसको घटा के किसी भी तरह पंद्रह और <clears throat> जीरो से पैंतालीस के बीच में ला देना है। चलिए हम आराम से ला देंगे। जो दिया गया उसको पहले लिख लीजिए, क्या है साइन सड़सठ डिग्री है एंड प्लस में क्या है तो कॉस पचहत्तर डिग्री है। अब इसे हमें थीटा का मान घटाना है। देखिए ये साइन जो है ना, आप साइन को क्या लिख सकते हैं, साइन को कॉस में चेंज कर सकते हैं कि नहीं, तो बोलेंगे यस सर चेंज कर सकते हैं। तो इस साइन सड़सठ को लिखेंगे कॉस नब्बे डिग्री माइनस थीटा, नब्बे डिग्री माइनस थीटा और थीटा है सड़सठ डिग्री, और फिर प्लस है तो प्लस, और कॉस को साइन में चेंज करते हैं तो कॉस थीटा बराबर होता है साइन नब्बे डिग्री माइनस थीटा, नब्बे डिग्री माइनस थीटा, थीटा है पचहत्तर तो पचहत्तर लिखेंगे। फिर आप देखिए यहाँ पर कि क्या होने वाला है, ये कॉस जो है कॉस रहेगा, नब्बे में से सड़सठ घटाइएगा, ओहो तो क्या मिलेगा, तो सीधी सी बात है नब्बे में से सड़सठ घटेगा तो मिलेगा मात्र तेईस, कितना मिलेगा तेईस डिग्री मिलेगा। फिर प्लस है तो प्लस, और ये जो साइन है वो साइन रहेगा, नब्बे में से पचहत्तर घटाइएगा तो मिलेगा पंद्रह, पंद्रह डिग्री। और यही आपका फाइनल क्या है आंसर है, क्योंकि आप देख सकते हैं कि थीटा तेईस और पंद्रह आ चुका है जो कि जीरो और पैंतालीस के बीच में है। तो आपको थीटा को जीरो और पैंतालीस के बीच में ही क्या करना था, रखना था। इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं। अब हम बढ़ेंगे प्यारे बच्चों आगे। आगे हम कुछ फार्मूला अभी ही डिस्कशन कर देते हैं ताकि अगला क्लास में आपको जब हम पढ़ाएं प्रश्नावली आठ दशमलव हाँ जो तीन है, तीन नहीं, तीन तो हो गया, आठ दशमलव चार जब हम आपको पढ़ाने के लिए आए तो वहाँ पर आपको चीज़ें आराम से एक ऑटोमेटिक समझ में आ जाए। देखिए प्रश्नावली आठ दशमलव चार को पढ़ने के लिए, आठ दशमलव चार को पढ़ने के लिए आपको कुछ त्रिकोणमितीय सर्वसमिकाएँ पढ़ना है, जिसको अभी ही हम क्या कर देते हैं, बता देते हैं। यानी कि ये कुछ सूत्र आपको मैं बताने जा रहा हूँ और इस सूत्र का प्रयोग कीजिएगा तो आप आगे प्रश्नावली आठ दशमलव चार को बना पाइएगा। और मैं आज के क्लास में ही ये इसीलिए बता दे रहा हूँ ताकि आज आप इसको याद कर लीजिएगा और याद कर लीजिएगा तो अगला क्लास में आपको समझ में आएगा क्लासेस, ठीक है। यहाँ पर हम बढ़ते हैं आगे, ये डाल लेते हैं पार्टीशन, ये मान लीजिए पार्टीशन है और ये है एक पार्टीशन, ठीक है। यहाँ पर सारे के सारे अपने आप में फार्मूला बनेगा। देखिए यहाँ पर सूत्र होता है sine theta into cosec theta बराबर वन। सूत्र क्या होता है, sine theta into cosec theta बराबर क्या होता है, वन होता है। अब आप अगर यहाँ पर जो साइन दिख रहा है, साइन को आप रख लीजिए बाएं, ठीक है, साइन थीटा को रख लीजिए बाएं, तो क्या होगा, कॉसेक थीटा को दाहिने भेजना पड़ेगा। तो कॉसेक थीटा को दाहिने भेजेंगे तो क्या होगा, दाहिने में सर वन है, बिल्कुल ठीक वन है, और कॉसेक को दाहिने भेजेंगे तो बट्टा में चला जाएगा C O S E C cosec theta, बट्टा में क्या चला जाएगा, कॉसेक थीटा चला जाएगा। यानी कि साइन थीटा बराबर वन बट्टा कॉसेक थीटा, दूसरा फार्मूला बन गया ये। और अगर आप कॉसेक थीटा को बाएं रखते हैं, C O S E C cosec theta को क्या करते हैं, बाएं रखते हैं, तो दाहिने में देखिए प्यारे बच्चों वन जो है वो तो वन रहेगा ही, और ये साइन चला जाएगा उसके नीचे में, साइन चला जाएगा उसके नीचे में तो हो जाएगा साइन थीटा, साइन उसके नीचे में गया तो क्या हो गया, साइन थीटा हो गया। यानी कि इस तरह से आप समझ सकते हैं कि साइन थीटा बराबर sorry sine theta into cosec theta जो है उसका गुणनफल एक होता है। Sine theta into cosec theta जो है उसका गुणनफल कितना होता है, एक होता है। और इस फार्मूला से आप दो फार्मूला ज्ञात कर सकते हैं। एक फार्मूला जो है वो आपका क्या होगा, साइन थीटा बराबर वन बट्टा कॉसेक थीटा, और एक फार्मूला जो है कॉसेक थीटा बराबर वन बट्टा साइन थीटा होगा। यहाँ पर आपको मैं बता दूं कि जब किसी त्रिकोणमितीय अनुपात को उसके उल्टा से यानी प्रतिलोम वाले से गुना कीजिएगा तो हमेशा एक आंसर मिलेगा। यानी कि साइन का उल्टा कॉसेक होता है तो साइन कॉसेक को गुना कीजिएगा तो एक होगा। कॉस थीटा का उल्टा सेक होता है तो कॉस को सेक से गुना कीजिएगा तो एक मिलेगा। और टेन थीटा का उल्टा कॉट थीटा होता है तो टेन को कॉट से गुना कीजिएगा तो एक मिलेगा। यानी कि किसी भी त्रिकोणमितीय अनुपात को उसके प्रतिलोम से अगर आप गुना करते हैं तो आपको मिलता है एक। कितना मिलता है, एक।
तो यहाँ से तीन फार्मूला आपको पता चल गया। इसी तरह से दाहिने में जो दिया है उससे भी आप तीन तीन फार्मूला निकाल सकते हैं। यहाँ जो आपको दिया है इसके हेल्प से देखिए यहाँ पर cos theta into sec theta बराबर वन है। अगर हम कॉस थीटा को बाएं रखते हैं, कॉस थीटा को अगर हम बाएं रखते हैं तो क्या होगा, दाहिने में जो एक है वो एक होगा और सेक चला जाएगा इसके नीचे, तो ये S E C sec theta हो जाएगा, यानी कि कॉस थीटा बराबर वन बट्टा सेक थीटा। और अगर सेक थीटा को बाएं रखते हैं, S E C sec theta को बाएं रखते हैं तो क्या होगा, सेक थीटा को बाएं रखिएगा तो दाहिने में वन है और कॉस इसके नीचे चला जाएगा, कॉस इसके क्या होगा, नीचे चला जाएगा। तो ये सब फार्मूला काम आएगा आपको आगे क्वेश्चन बनाने में, ठीक है। वहाँ पर हम बोलेंगे सेक थीटा बराबर वन बट्टा कॉस थीटा लिख सकते हैं कि नहीं, तो बोलिएगा यस सर लिख सकते हैं, क्योंकि फार्मूला में हम हम पढ़ के आए कि सेक थीटा बराबर वन बट्टा कॉस थीटा। अब देखिए ये टेन है, तो यहाँ पर अगर हम टेन को क्या करते हैं, बाएं रखते हैं, तो टेन थीटा बराबर क्या होगा, वन बट्टे कॉट होगा, वन बट्टे कॉट थीटा हो जाएगा। और अगर कॉट थीटा को बाएं रखते हैं, कॉट थीटा को बाएं रखते हैं तो वन बट्टे टेन थीटा हो जाएगा, वन बट्टे कितना होगा, टेन थीटा। तो ये तीन या नौ सूत्र हो गए आपके। तो ये नौ सूत्र, और फिर बढ़िए आगे। इसको अगर आप कहिएगा कि सर सिद्ध कर दीजिए कि sine theta into cosec theta one कैसे हुआ, तो मैं सिद्ध भी कर सकता हूँ। इसको देख लीजिए कैसे। साइन थीटा बराबर देखिए पी बट्टा एच होता है, बोलेंगे यस, are गुने कॉसेक थीटा, तो कॉसेक थीटा एच बट्टा पी होता है, बोलेंगे यस। तो देखिए एच से एच कट जाएगा, पी से पी कट जाएगा, एक मर्तबे, तो एक हुआ कि नहीं हुआ। तो ऐसे ही आप सिद्ध कर सकते हैं वैल्यू डाल करके, कोई दिक्कत और कोई बड़ी सी बात नहीं है। तो ये आप सीधा याद रखेंगे कि उसके किसी भी त्रिकोणमितीय अनुपात को उसके प्रतिलोम से गुणा करते हैं तो यही हस्र होता है, यही रिजल्ट मिलता है। अब आपके सामने आ, तीन त्रिकोणमितीय अनुपात और दिख रहा होगा, तो इसके बारे में भी चलिए अब हम लोग डिटेल्स जानते हैं। सूत्र ही है, ये सूत्र है, समझने की कोशिश कीजिएगा। पहला क्या सूत्र है, Sine square theta plus cos square theta बराबर वन। हाँ आ रहा है, तो sine square theta plus cos square theta बराबर वन होता है। अगर हम साइन स्क्वायर थीटा को बाएं रखते हैं तो क्या होगा देखिएगा, यहाँ पर हम लिख सकते हैं साइन स्क्वायर थीटा और दाहिने में वन है, और कॉस स्क्वायर थीटा को दाहिने भेजेंगे तो हो जाएगा minus cos square theta, minus cos square theta. तो यहाँ पर एक सूत्र बन गया, साइन स्क्वायर थीटा बराबर one minus cos square theta. अगर इस पर से स्क्वायर हटा देते हैं तो बाएं में बच जाएगा केवल साइन थीटा, क्या बच जाएगा साइन थीटा, और बाएं से स्क्वायर हटाते हैं तो आप सभी को पता होना चाहिए कि दाहिने में रूट लग जाएगा, दाहिने में क्या लग जाएगा रूट, तो रूट होगा one minus cos square theta, क्या होगा कॉस स्क्वायर थीटा होगा।
तो जब साइन को बाएं रखें तो ये दो फार्मूला मिला। अगर आप कॉस स्क्वायर को बाएं रखते हैं तो लिखिए कॉस स्क्वायर थीटा को बाएं रखिएगा, दाहिने में वन है, साइन जाएगा दाहिने तो माइनस हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा। अब आप कॉस के ऊपर से स्क्वायर हटाइएगा, कॉस के ऊपर से स्क्वायर हटाइएगा तो दाहिने में क्या लग जाएगा, रूट लग जाएगा। दाहिने में क्या लग जाएगा, root one minus sine square theta. तो ये पांच सूत्र हो गया। पहला सूत्र हुआ sine square theta plus cos square theta बराबर वन, दूसरा हुआ साइन स्क्वायर थीटा बराबर one minus cos square theta, बाकी तो आप देख ही रहे हैं। इसी तरह से इस दोनों फार्मूला से भी चार चार फार्मूला यानी कि चार चार सूत्र आप निकाल सकते हैं। चलिए मैं लिख ही देता हूँ। अगर प्यारे बच्चों यहाँ पर देखा जाए, अगर आप सेक स्क्वायर थीटा को बाएं रखिएगा, सेक स्क्वायर थीटा को क्या करिएगा, बाएं रखिएगा, दाहिने में आपके पास वन है तो ये टेन जाएगा तो प्लस टेन स्क्वायर थीटा हो जाएगा, प्लस क्या हो जाएगा, टेन स्क्वायर थीटा होगा, यानी कि सूत्र हो गया सेक स्क्वायर थीटा बराबर one plus tan square theta, या आप ऐसे बोल सकते हैं टेन स्क्वायर थीटा बराबर sec square theta minus one, दोनों बात बराबर ही है। अब सेक के ऊपर से आप स्क्वायर हटा लीजिए तो क्या होगा, एस ई, हाँ बिल्कुल ठीक है, S E C sec theta. अब आपने स्क्वायर हटा लिया तो दाहिने में रूट लग जाएगा, बाकी बरा तो कुछ बदलाव होगा नहीं, तो वन प्लस यहाँ पर क्या हो जाएगा, टेन स्क्वायर थीटा हो जाएगा। फिर इसी तरह से जब आप टेन को बाएं रखिएगा तो यहाँ पर होगा टेन स्क्वायर थीटा, और दाहिने में जो देखिए ये माइनस है ना, तो आपको कुछ ऐसा करना होगा, टेन स्क्वायर थीटा बराबर sec square theta S E C sec square theta और माइनस वन करना पड़ेगा, क्योंकि टेन में माइनस लगा हुआ है और दाहिने भी माइनस कॉमन लेंगे तो आपको ऐसा ही कुछ चीज़ मिलेगा। अब आप क्या कर सकते हैं, तो यहाँ पर टेन पे आप स्क्वायर हटाएंगे तो दाहिने में लग जाएगा रूट, दाहिने में क्या लग जाएगा, रूट लग जाएगा। क्या है ये, S E C sec square theta minus one. तो ये चार फार्मूला भी इसका बन गया। इससे भी आप चार फार्मूला निकाल सकते हैं। अगर आप कॉसेक थीटा को C O S E C square theta को बाएं रखते हैं तो one plus cot square theta होगा, वन प्लस कॉट स्क्वायर क्या होगा, थीटा होगा। फिर आप इस पर से स्क्वायर हटा लीजिए तो C O S E C cosec theta बराबर दाहिने में लगा देना होगा रूट, तो होगा वन प्लस क्या चीज़, तो cot square theta, one plus cot square theta. अब क्या करेंगे सर, जब आप कॉट को बाएं रखिएगा, C O T cot square theta को बाएं रखिएगा तो आपको मिलेगा कौन चीज़, तो देखिए चूँकि माइनस लगा हुआ है तो माइनस कॉमन लीजिएगा तो कुछ इस तरह का सिचुएशन बनेगा आपका, बन जाएगा cosec square theta C O S E C square theta और माइनस वन, और फिर जब आप इसके ऊपर से स्क्वायर हटाइएगा तो दाहिने में उस सभी चीज़ों पर रूट लग जाएगा C O S E C square theta minus one. तो यहाँ पर पाँच तिया पंद्रह और यहाँ पर नौ सूत्र, तीन तिया नौ, तो पंद्रह और ये नौ सूत्र याद रखिएगा। आपको आराम से प्रश्नावली आठ दशमलव चार समझ में आएगा, नहीं याद रखिएगा तो आठ दशमलव चार समझ में नहीं आएगा, ठीक है। और हमने आपको बताया कि कैसे फार्मूला आया, कहाँ से आया, बस मेन तो ये तीन ही फार्मूला है, ये तीन फार्मूला ही मेन है, ठीक है। Sine square theta plus cos square theta बराबर one, sec square theta minus tan square theta बराबर वन, और से कॉसेक स्क्वायर थीटा बराबर cosec square theta minus cot square theta बराबर वन। बाकी तो इसी तीन से क्या है, बना हुआ है, निकला हुआ है, और यहाँ भी तीन ही मेन है और उसी तीन से क्या है, बाकी के सूत्र भी क्या है, निकला हुआ है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। आशा करते हैं कि आप लोगों को क्लास अच्छा लगा होगा। क्लास अच्छा लगा हो तो अपने दोस्त मित्र भाई बहन को सभी को शेयर कर दीजिएगा। And LGR Study app जितने प्यारे बच्चे डाउनलोड नहीं किए हैं तो ज़रूर LGR Study app क्या कर लीजिएगा, डाउनलोड कर लीजिएगा। गुड बाय, टेक केयर, मिलते हैं अगले क्लास में।